So hello guys, welcome back to another video. और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ Raiden Shogun को कैसे बिल्ड करना है। Raiden Shogun की कुछ teams, कौन से टैलेंट आपको पहले अप करना चाहिए, कौन से टैलेंट बुक्स आपको चाहिए, कौन सा बॉस मटेरियल चाहिए, कौन सा एसेंशन मटेरियल चाहिए। So without wasting any time शुरू करते हैं। सो Raiden Shogun एक इलेक्ट्रो कैरी डी पी एस है जो कि डैमेज देने के साथ साथ अपने एलिमेंटल बर्स्ट से पूरे पार्टी का एनर्जी भी रिस्टोर करती है, बट इसका पर्सनल डैमेज भी काफी बढ़िया है। तो पहले बात कर लेते हैं Raiden Shogun के एसेंशन बोनस के बारे में। Raiden Shogun का एसेंशन बोनस है एनर्जी रिचार्ज। इसका एसेंशन कोई एलिमेंटल डैमेज बोनस या फिर क्रिट रेट या क्रिट डैमेज नहीं है, तो इससे बिल्ड में थोड़ी सी दिक्कत आ सकती है, बट उसके लिए वेपन चॉइस भी है जो कि बहुत ज़्यादा हेल्प कर देता है Raiden Shogun के बिल्ड में। तो Raiden Shogun के लिए आपको चाहिए होंगे ये आमाकुमो फ्रूट। आमाकुमो फ्रूट आपको मिल जाएंगे आमाकुमो पीक के ये वाले एरिया के चारों तरफ बहुत सारे आमाकुमो फ्रूट मिल जाएंगे। और Raiden Shogun का बॉस भी यहीं पे है, थंडर मैनिफेस्टेशन। ये वाले आइटम्स चाहिए होते हैं Raiden Shogun को। और Raiden Shogun का weekly boss है
Inactivity serves no purpose whatsoever.
Signora, जिसका डोमेन यहाँ पे है। अब बात कर लेते हैं Raiden Shogun के वेपन के बारे में। वेपन Raiden Shogun का सिग्नेचर एनगल्फिंग ऑब्वियसली सबसे बढ़िया होगा इसके लिए, बट और भी बहुत सारे ऑप्शंस इस पे है। सबसे बढ़िया एफ टू पी ऑप्शन इसके लिए कैच होगा। कैच आप फिशिंग से निकाल सकते हो, ये बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है राइडन के लिए। और एनगल्फिंग और इसके डैमेज में आर फाइव कैच के डैमेज में उतना ज़्यादा डिफरेंस है नहीं, तो फिर मैं बोलूँगा कि कैच फिशिंग करके निकालो या फिर निकाली हो तो उसी पे स्टिक करो, बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है। बट स्टिल अगर एनगल्फिंग के लिए जाना चाहते हो तो फिर पुल कर सकते हो, क्योंकि एनगल्फिंग ऑब्वियसली डैमेज इंक्रीज करेगा राइडन की, बट कैच एक बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है राइडन के लिए, तो एनगल्फिंग पुल करने की कोई ज़रूरत नहीं है। बाकी और भी बहुत सारे ऑप्शंस यूज कर सकते हो राइडन पे, जैसे कि staff of Homa, primordial jade wing spear और वेब ब्रेकर फिन। अगर ये वेपन है आप पे तो ये वाला वेपन भी आप यूज कर सकते हो राइडन पे, ये वाला वेपन भी काफी बढ़िया है। ब्लैक क्लिफ पोल भी आप यूज कर सकते हो राइडन पे। बट ये जितने भी ऑप्शंस है, मेक श्योर कोई सा भी वेपन यूज करो आप, राइडन का एनर्जी रिचार्ज टू सिक्सटी या उससे ज्यादा रहना चाहिए। क्रिट वेपन यूज करो या फिर एनर्जी रिचार्ज वेपन यूज करो, किसी भी ऑप्शन पे टू सिक्सटी के ऊपर या minimum two sixty energy recharge Raiden पे रहना चाहिए, वरना रोटेशन में थोड़ी सी दिक्कत आ सकती है। अब बात करें आर्टिफैक्ट के बारे में। आर्टिफैक्ट राइडन का सबसे बढ़िया सेट होगा एम्बलेम ऑफ सेवर्ड फेट, और यही वाला सेट मैं रिकमेंड करूंगा यूज करना, ना कि कोई और सेट। फ्लावर एंड प्लूम तो एच पी एंड अटैक होते हैं मेन स्टैट हमेशा। सब स्टैट में क्रिट एंड एनर्जी पे फोकस करना।
सैंड्स मैं रेकमेंड करूंगा एनर्जी रिचार्ज का यूज करो, बट यहाँ पे अटैक परसेंट सैंड्स यूज कर सकते हो। अगर अटैक परसेंट सैंड्स यूज करने के बाद भी आपका राइडन का एनर्जी रिचार्ज टू सिक्सटी हो जाता है तो फिर यहाँ पे अटैक परसेंट सैंड्स यूज कर सकते हो, और अगर अटैक परसेंट सैंड्स यूज करते हो तो फिर यहाँ पे इलेक्ट्रो डैमेज बोनस का गॉबलेट यूज कर लेना। बट अगर एनर्जी टू सिक्सटी नहीं हिट कर पा रहे हो तो फिर मैं बोलूंगा यहाँ पे एनर्जी रिचार्ज का ही सैंड्स यूज करो और अटैक परसेंट का गॉबलेट। सर्कुलेट पे क्रिट रेट या क्रिट डैमेज जो भी आप लैक कर रहे हो। कॉन्स्टलेशन की बात करते हैं, कॉन्स्टलेशन जीरो पे भी राइडन बहुत ही ब्रोकन कैरेक्टर है, इसलिए मैं कॉन्स्टलेशन तो रेकमेंड नहीं करूंगा specially F two P players को। बट इसका कॉन्स्टलेशन टू बहुत ही ज्यादा ब्रोकन है, मतलब बहुत ही ज्यादा ब्रोकन। सो, अगर आप लकी निकलते हो, आपका कॉन्स्टलेशन वन निकल जाता है राइडन का, तो मैं बोलूंगा कॉन्स्टलेशन टू के लिए ट्राई कर सकते हो, या फिर अगर आपके पास ऑलरेडी कॉन्स्टलेशन वन है तो फिर आप कॉन्स्टलेशन टू के लिए ट्राई कर सकते हो। ये आपका राइडन का डैमेज बहुत ज्यादा इंक्रीज कर देगा। Constellation three and constellation five talent का लेवल थ्री इंक्रीज कर देता है। फॉर एग्जाम्पल अगर आपका skill and burst level ten पे है, वो लेवल थर्टीन हो जाएंगे। कॉन्स्टलेशन वन आपका चक्रा गेन में हेल्प कर देता है। चक्रा बेसिकली होता है स्टैक। राइडन का स्किल देखोगे, यूज करोगे तो फिर चारों तरफ ऐसे एक रिंग टाइप क्रिएट होता है। रिंग के बीच में देखना गैप गैप है, ये गैप फिल करते हैं चक्रा स्टैक्स। वो मिलते हैं अगर आपके party members elemental particles collect करते हैं, जिससे कि एनर्जी रिचार्ज होता है, उससे राइडन को रिसॉल्व स्टैक मिलेगा। और ये चक्रा जितने ज्यादा होंगे उतना ज्यादा राइडन का पर्सनल बर्स्ट डैमेज बढ़ेगा। मैक्सिमम सिक्सटी स्टैक आप कलेक्ट कर सकते हो। स्किल मारने के बाद ही यहाँ पे सिक्स स्पॉट है, देखना, one two three four five six, ten already रहता है। बाकी अगर कोई teammate party member elemental particle collect करता है, हर थ्री सेकंड में ये फिल होता रहेगा। एंड दूसरा तरीका भी है ये स्टैक्स गेन करने का, वो है पार्टी मेंबर्स का एलिमेंटल बर्स्ट यूज करना। अगर बाकी पार्टी मेंबर्स, फॉर एग्जांपल मेरे टीम में येलान, Furina and Charlotte है, इन तीनों का मैं बर्स्ट use करता हूँ तो फिर ये chakra Generate हो जाएंगे, जो कि राइडन का बर्स्ट Damage increase करेंगे।
The world remains constant over the centuries, but human life is like the dew at dawn or a bubble rising through water. Transitory.
कॉन्स्टलेशन वन ये रिसोल्व स्टैक्स जनरेट करना बहुत ईजी कर देता है, तो ये ठीक ठाक सा कॉन्स्टलेशन है, बट बहुत ही बढ़िया नहीं है like constellation two. Constellation two इसका बहुत ही बढ़िया कॉन्स्टलेशन है। कॉन्स्टलेशन फोर इसका जैसे राइडन का elemental burst infusion, Raiden elemental burst use करने के बाद जो खुद को इलेक्ट्रो में इन्फ्यूज कर लेते हैं, वो जैसे ही खत्म होता है पूरे पार्टी मेंबर्स का अटैक थर्टी परसेंट बढ़ जाता है दस सेकंड के लिए। कॉन्स्टलेशन सिक्स से राइडन अपने बर्स्ट में जब एनिमीज को हिट करती है तो पूरे पार्टी मेंबर का एलिमेंटल बर्स्ट का कूल डाउन वो डिक्रीज करती है by one second every one second up to five times. तो पांच second cool down Raiden decrease कर देगी। बट कॉन्स्टलेशन जीरो पे राइडन, मैंने जैसे बोला, बहुत ही ब्रोकन कैरेक्टर है। मेरी राइडन भी कॉन्स्टलेशन जीरो पे ही है और वो बहुत इजीली गेम की सारी चीजें बीट कर लेती है। सो कॉन्स्टलेशन के लिए जाने का कोई जरूरत नहीं है। कॉन्स्टलेशन जीरो पे भी राइडन बहुत ब्रोकन कैरेक्टर है और कॉन्स्टलेशन जीरो पे भी वो बहुत ज्यादा हेल्पफुल होगी सही से बिल्ड करोगे तो। तो कॉन्स्टलेशन के लिए जाने की कोई जरूरत नहीं है।
नहीं है।
अब बात करते हैं टैलेंट्स की। टैलेंट में बर्स्ट को सबसे पहले लेवल अप करना, बर्स्ट को एकदम अंधा लेवल अप कर दो, सोचने की भी जरूरत नहीं है कुछ। बर्स्ट सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट टैलेंट है इसका, क्योंकि इसी से सबसे ज्यादा डैमेज आता है राइडन का एंड बर्स्ट पूरे पार्टी का एनर्जी रिफिल करता है। तो एलिमेंटल बर्स्ट को पूरा क्राउन दे दो, नाइन भी मत छोड़ना इसे, पूरा क्राउन। एलिमेंटल स्किल को मिनिमम नाइन कर लेना, या फिर अगर क्राउन करना चाहो तो भी कर सकते हो, क्योंकि ये एलिमेंटल बर्स्ट डैमेज बोनस भी बढ़ाती है राइडन का एलिमेंटल स्किल। तो स्किल को भी क्राउन कंसिडर कर सकते हो, बट अगर क्राउन यूज नहीं करना चाहते एक और, तो फिर एटलीस्ट नाइन कर देना इसे। अब बात करते हैं स्टैट्स की। स्टैट्स क्या रखना चाहिए आपको राइडन के लिए। अगर एनगल्फिंग वगैरह है आपके पास तो फिर आपका अटैक काफी हाई होगा राइडन पे, क्योंकि एनगल्फिंग एनर्जी रिचार्ज पे बेस्ट अटैक दे देता है काफी सारा। अगर कैच वगैरह यूज कर रहे हो तो फिर यहाँ पे सिक्सटीन हंड्रेड या फिर वैसा कुछ अटैक होगा। मिनिमम सिक्सटीन हंड्रेड अटैक Raiden पे रखना मिनिमम। अगर राइडन पे आप कैच यूज कर रहे हो तो फिर क्रिट रेट रखना मिनिमम पचपन परसेंट और एक सौ पचास प्लस क्रिट डैमेज रखने का ट्राई करना विथ सारे वेपन चॉइस पे मिनिमम दो सौ साठ एनर्जी रिचार्ज। अगर कोई क्रिट ऑप्शन यूज करते हो तो फिर क्रिट रेट मिनिमम पैंसठ और क्रिट डैमेज मिनिमम एक सौ साठ का ट्राई करना विथ दो सौ साठ एनर्जी रिचार्ज। अगर एनगल्फिंग यूज करते हो तो फिर crit rate minimum sixty two, crit damage minimum one forty with two sixty minimum energy recharge. अब बात करते हैं राइडन के कुछ टीम्स के बारे में। राइडन की ये वाली टीम करंटली सबसे बढ़िया टीम माना जाता है राइडन के लिए। बस यहाँ पे अगर आपके पास जीन है इंस्टेड ऑफ शर्लेट, वो बेटर होगी इस टीम में। जीन को फोर पीस वीवी दे देना और उसके बर्स्ट को लेवल नाइन कर देना with minimum two hundred E R, तो minimum two hundred E R on Jean. Sands दे देना उसे अटैक परसेंटेज का, गॉबलेट अटैक परसेंटेज का और सर्कलेट हीलिंग बोनस का। बट अगर ये मेन स्टैट्स यूज करते हुए जीन पे आप दो सौ ई आर रीच नहीं कर पा रहे हो तो फिर एनर्जी रिचार्ज का सैंड्स यूज कर लेना और जीन को वेपन दे देना फेवोनियस स्वॉर्ड, वो उसका एनर्जी रिचार्ज में बहुत ज्यादा हेल्प कर देगा। तो यहाँ पे शर्लेट के जगह पे आप जीन यूज कर सकते हो, ये टीम बहुत ही बढ़िया होगी। अगर आपके पास सी सिक्स कूजो सारा है तो फिर ये वाली टीम भी आपके लिए बहुत ही बढ़िया होगी। सी सिक्स कूजो सारा एक इंसेन इलेक्ट्रो सपोर्ट है, इसलिए अगर आपके पास सी सिक्स कूजो सारा है, ये वाली टीम राइडन की हाइपर कैरी टीम होगी, बहुत ही बढ़िया टीम होगी और राइडन का डैमेज आउटपुट भी काफी सही होगा। शेवरूस शायद आने के बाद यहाँ पे मेरे काजुआ को रिप्लेस कर दे और वो वाली टीम में यूज करूँ अगर शेवरूस अच्छी सपोर्ट निकलती है राइडन के लिए तो। अभी शेवरूस के रिलीज होने में थोड़ा सा वक्त है।
जो कि आज के लाइव स्ट्रीम में हम टेस्ट कर लेंगे कि शेवरूस कितना बढ़िया राइडन के लिए सपोर्ट है और क्या आपको वो यूज़ करना चाहिए या नहीं। अगर आपके पास कोई फाइव स्टार पुराने वाले जो टीम मैंने दिखाया वो टीम्स के कोई फाइव स्टार मिसिंग है या फिर फाइव स्टार ज़्यादा नहीं है आपके पास, तो ये वाली टीम राइडन की बहुत ही बढ़िया होगी। Raiden Xingqiu, Bennett Xiangling, Raiden national, ये टीम भी बहुत ही बढ़िया काम करती है। सिंगल टारगेट ए ओ ई कुछ भी कह लो, बहुत ही बढ़िया डी पी एस है एंड और बहुत ही स्टेबल टीम है। तो ये वाली टीम आप यूज कर सकते हो राइडन की, ये वाली भी बहुत बढ़िया है। शिंगचू के जगह पे अगर आपके पास येलान है, येलान को यूज कर सकते हो यहाँ पे, तो ये टीम और भी थोड़ा अपग्रेड हो जाएगी। और भी एक टीम है राइडन की, यूला, बट फिजिकल मेटा अभी गेम में उतना बढ़िया है नहीं, बट फिर भी अगर आपके पास यूला है तो फिर ये वाली टीम भी आप यूज कर सकते हो यूला के साथ। ये वाली टीम भी काफी बढ़िया है। राइडन जब तक मैं ये वीडियो अपलोड करूंगा शायद रिलीज हो जाएगी, या फिर राइडन के रिलीज के कुछ टाइम पहले मैं ये वाला वीडियो अपलोड कर दूंगा। अगर राइडन बिल्ड करने में कोई भी दिक्कत आ रही है आपको, होपफुली ये वीडियो देखने के बाद आप बहुत Easily raiden को बिल्ड कर पाओगे।
Activity serves no purpose whatsoever.
और अगर कुछ प्रॉब्लम फिर भी आप फेस कर रहे हो तो लाइव स्ट्रीम पे आ जाना, मैं बता दूंगा क्या चेंजेस कर सकते हो राइडन का और राइडन को कैसे अपने इम्प्रूव कर सकते हो। So all the best for your Raiden pulls guys, all the best to all of you.
The world remains constant over the centuries, but human life is like the dew at dawn.
मिलते हैं अगले वीडियो में। Until then take care, see you all, bye bye.